और एग्ज़ाम होना था ऑब्जेक्टिव का, अब एग्ज़ाम हो रहा है सब्जेक्टिव का। भैया कहाँ से प्रिपेयर होंगे, आप खुद बता दीजिए।
नमस्कार, मैं हूं राजमोहन तिवारी और आप देख रहे हैं Live Bihar. दरोगा बहाली 2446 पदों के लिए, जिसका पीटी और मेंस का रिजल्ट क्लियर हो चुका है और अब फिजिकल टेस्ट की बारी है, यानी शारीरिक दक्षता परीक्षा की बारी है। 22 मार्च से ये प्रारंभ हो रहा है, यानी कल से, और 11 अप्रैल तक इसे चलना है। इस फिजिकल टेस्ट में shot put, running, long jump, high jump आदि इत्यादि कई फिजिकल टेस्ट लिए जाएंगे अभ्यर्थियों के, लेकिन इसमें थोड़ा पेच फंसता नजर आ रहा है। ये भी विवादों के घेरे में आ रहा है, क्योंकि जो फिजिकल टेस्ट के लिए जिस प्रकार से उपकरण का इस्तेमाल किया जाना है, यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि उससे हटकर उपकरणों का इस्तेमाल आपको दिखाई देगा। बात हाई जंप की है। हाई जंप में थोड़ी समस्या उत्पन्न हो गई है और क्या समस्या है इस संबंध में हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं गुरुकुल फिजिकल सेंटर के संस्थापक मोनू सर। क्या कुछ समस्या है ये वही बताएंगे, हमारे साथ हैं। क्या समस्या आई है?
सर देखिए, कोई भी चीज़ गाइडलाइन के अनुसार ही होता है। जैसे कि 1600 मीटर दौड़ ले रहे हैं, 1000 मीटर दौड़ ले रहे हैं, हाई जंप ले रहे हैं, शॉट पुट ले रहे हैं, गोला फेंकवा रहे हैं, तो ये जो फिजिकल टेस्ट का एग्ज़ाम ले रहे हैं किसी भी गाइडलाइन के साथ आप ले रहे हैं और सभी का माप तौल है। जैसे कि शॉट पुट है गर्ल्स के लिए तो सवा पाँच किलो है और बॉयज़ के लिए है तो सवा सात किलो है। तो उसका मेजर हम नहीं बनाया है या कोई और पार्टिकुलर नहीं बनाया, कोई आयोग नहीं बनाया उसको। शॉट पुट का मापदंड या हाई जंप का हाइट या हाई जंप का लेंथ ये ऊपर से ही बन करके आया। मतलब ओलंपिक ओलंपिक जो होता है गेम रूल रेगुलेशन के साथ होता है, उसी रूल रेगुलेशन के साथ गद्दे का जो हाइट है वो होना चाहिए लगभग 22 इंच से लेकर के 23 इंच 24 इंच स्टैंडर्ड हाइट होता है। और इस गद्दे को हमेशा सरफेस के ऊपर रखते हैं। अभी हुआ क्या है, क्या दो तीन दिन से ये मतलब चीज़ें चल रही है और ये चीज़ें चलने का कारण है कि आयोग में लेना है हाई जंप और गद्दे भी प्रोवाइड कर दिया गया है कला संस्कृति युवा विभाग के माध्यम से, क्योंकि उनको क्या वो किए हैं कि गद्दा जो ये आप देख रहे हैं, इतना मोटाई जो देख रहे हैं यहाँ से लेके यहाँ तक, इसको यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक ये ज़मीन में गाड़ दिया गया है, आधे से ज़्यादा।
हम्म, मतलब आधे से ज्यादा।
मतलब हम कह सकते हैं आपको उसमें लगभग 12 इंच 11 इंच भी गद्दा का हाइट नहीं है। और यदि आप चारों बगल से उस गद्दे को घेर देंगे और उस पर जंप लेंगे तो उस पर इंजुरी होगा ना। इसको इंजुरी को बचने के लिए ये गद्दा का यूज किया गया है ना। गद्दे का जो यूज हम हाई जंप में कर रहे हैं वो इंजुरी को बचने के लिए। अब गर्ल्स है, हाथ है, पैर है, मुंह है, उसके बाद भी उसका इवेंट है। हाई जंप के बाद शॉर्ट पुट फेंकना है, लॉन्ग जंप करना है, तो बच्चे भयभीत हैं। और बच्चे तमाम, ऐसा नहीं कि गुरुकुल में ही जितने बच्चे हैं वही भयभीत हैं, भयभीत हैं पूरे, मतलब बिहार के जितने भी होनहार स्टूडेंट हैं, रात दिन एक करके पहले पढ़ाई करते हैं सर, उसके बाद फिजिकल का ट्रेनिंग लेते हैं, बालू पे जाते हैं सुबह पाँच बजे से एकदम शीतलहरी में, इतना ठंडा में, लेकिन उसके बावजूद भी ये नॉनसेंस वाला चीज़, मतलब जिसका कोई आवश्यकता नहीं है। इससे पहले भी बहाली हुई है, अभी बिहार पुलिस की जस्ट बहाली हुई है तीन महीना पहले, कहीं कोई चेंजिंग नहीं है।
बारी हुई हाँ।
आप यदि गद्दे के साथ छेड़खानी करेंगे, आप सचिन तेंदुलकर बैटिंग करने जाएं और सचिन तेंदुलकर का थोड़ा सा हाइट, थोड़ा सा प्रॉब्लम, थोड़ा सा शॉर्ट है वो, तो अब वो कहेंगे कि मेरे लिए विकेट छोटा करो, ये कहाँ का नियम है?
ये क्यों किया गया, कारण क्या है?
इनका कारण है ये कि, कि गद्दा सफल इधर उधर करता है और अभ्यर्थियों के साथ शोषण करना, अभ्यर्थियों के साथ छेड़खानी करना, ये कहीं का भी ये नहीं है। आपको इसको यदि हिलने नहीं देना है, ये हिल जाता है आपको, तो चारों साइड से आप फीता लगा दीजिए ना, फीता से चारों साइड नेल्स लगा के उसको बांध दीजिए। पिछले बार भी बहाली में, अब पिछले बार बहाली में मात्र सत्रह सौ सत्रह का वैकेंसी था, उसके बाद वही अभ्यर्थी इस बार भी फॉर्म डाले हैं और इस बार भी बच्चे उसी तरह से प्रैक्टिस किए हैं, सालों साल भर प्रैक्टिस किए हैं। ऐसा थोड़ी मनोरंजन कराया है। ये तो नियम गाइडलाइन बहाली का शुरू से है, चौरानवे के बाद से ही गद्दा का जैसे यूज हो रहा है, तब से ही इसी तरह से सर, सरफेस के ऊपर से गद्दा को रख करके और लिया जा रहा है। ये अचानक से इस तरह का कर देना, ये तो अपना दिमाग लगा देना। कोई भी चीज़ जो भी है, आयोग के जो सचिव हैं, चेयरमैन हैं सुमित कुमार सर, वो बहुत ही अच्छे आदमी हैं और बहुत ही अच्छे आदमी का मतलब है बहुत एक्सपीरियंस आदमी है, लेकिन वर्कर के थ्रू या और किसी के थ्रू ये इस तरह का चीज़ हुआ है, गड़बड़ी, छोटा सा गड़बड़ी, ये कोई बहुत बड़ा गड़बड़ी ये नहीं है, इसको सुधारा भी जा सकता है। ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ा चीज़ हो गया है, गद्दे को अंदर कर, गद्दे को आपको बाहर ही रखिए। मेरा एक सजेशन है, मैं फिजिकल टीचर हूँ, बचपन से आज तक डिस्ट्रिक्ट, स्टेट, नेशनल लेवल खेला हूँ, तो मुझे पता है कि गद्दे को कहाँ रखा जाता है, गद्दे को किस तरह से रखा जाता है। और सिर्फ खाली गुरुकुल के बच्चे भयभीत नहीं है इससे सर, इसमें तमाम बिहार के जितने भी बिहार दरोगा के अभ्यर्थी हैं, बिहार के युवा सभी इस पे पंद्रह हज़ार जितने भी बच्चे हैं सभी भयभीत हैं। भयभीत होने का कारण यही है कि गद्दे को आप इक्विपमेंट्स के साथ छेड़खानी कर लेना। अब कहते हैं कि पाँच किलो है गर्ल्स का, शॉर्ट पुट, और बॉयज़ का है आपका सात सवा सात किलो, सवा पाँच किलो है आपका गर्ल्स का, सवा सात किलो है बॉयज़ का। अब कहेगा बहाली वाले कहेंगे कि नहीं हम दस किलो वाले शॉर्ट पुट से लेंगे, अब कुछ दिन के बाद कहेंगे सात किलो वाला हम शॉर्ट पुट से लेंगे। ये तो कोई नियम नहीं है ना, आपको कोई ना कोई चीज़ का नियम का तो फॉलो करना होगा ना। तो इसीलिए मेरा अपील है मुख्यमंत्री साहब से, माननीय नीतीश कुमार जी से, देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी से, क्या इस चीज़ को सुधार दिया जाए और जो भी इसमें कार्यरत हैं आयोग के, जो भी इस चयन परिषद को जो भी ले रहे हैं इस फिजिकल को, उससे हम उनसे हमारा एक ही विनम्र निवेदन है, हाथ जोड़ करके विनती मेरा है कि आप गद्दे के साथ छेड़खानी नहीं करें। बिहार में टैलेंट की कमी नहीं है, आप टैलेंट देखिए ना बच्चे का, बच्चे का आप टैलेंट देखिए, बच्चे के साथ छेड़खानी मत कीजिए। अब ट्रैक पे हम कांटा बिछा दें, ट्रैक पे हम शीशा बिछा दें, ट्रैक पे हम बालू बिछा दें, गद्दा को हम गाड़ दें, ये कहाँ का नियम है? आप गद्दे को सही से रखवाइए और गद्दे पे जंप लीजिए, जो आपका नियम कहता है, जिस चीज़ के लिए आप गद्दा मंगवाए हैं। ये कौन सा मतलब हो गया कि किसी के साथ कुछ भी करने लगे आप, कोई बोल नहीं रहा है। लियाकत अली सर बिहार एथलेटिक्स एसोसिएशन के सेक्रेटरी, उन्होंने आवाज़ उठाया, जो कि इस नियम को बढ़िया से जान रहे हैं। बिहार में यदि एथलेटिक्स का ही पार्ट है ना sir, high jump, long jump, running, ये किसका पार्ट है? एथलेटिक्स का पार्ट है। एथलेटिक्स किसका पार्ट है? ओलंपिक का पार्ट है। तो ओलंपिक का ही गाइडलाइन ना फॉलो होता है एथलेटिक्स में, और एथलेटिक्स का ही गाइडलाइन ना फॉलो होगा बहाली में। तो ये चीज़ को कौन बताया जाए? और बच्चे, आप लोग ये मत कहो कि ये ठीक हुआ है, इसके लिए आप सोचो, ऐसा नहीं कि बेली वाले को ही प्रॉब्लम है ज़्यादा, सीजर वाले के साथ भी प्रॉब्लम है। सीजर वाले को भी इस पे हिप लगाना पड़ता है, पहले पहले इस पे पैर लगाना पड़ता है उसको, जैसे ये रहा और इसको छोटा कर देंगे, आपको डर लगेगा कि नहीं इसमें जंप करने में? आप बताइए, यदि ये कंफर्ट है, मैं बेली मारूं, सीजर मारूं, कोई भी जंप मारूं, इंटरनेशनल जंप मारूं, कोई भी तरह का जंप मारूं मैं, तो गद्दे का ऊंचाई जो बनाया गया है ओलंपिक में, इतने इतने महान महान स्पोर्ट्समैन ने इस चीज़ को क्रिएट किया है, वो ए, ए, आज तो किया नहीं है। अठारह सौ छियानवे में मॉडर्न ओलंपिक का उद्घाटन हुआ हमारे विश्व में, उस समय से गद्दे का यूज हो रहा है। अब कोई टीचर बोलते हैं कि पत्थर में कूद जाओ, दरोगा बनना है। अरे भाई, दरोगा तो वो तब न बनेगा जब वो एग्जाम को पास कर जाएगा, तब तो वो बम मारेगा। बिहार में कमी थोड़ी है प्रतिभा का, लेकिन प्रतिभा के साथ आप छेड़खानी कर रहे हैं, धूप में दौड़ ले रहे हैं आप, अप्रैल जैसे महीने में आप गर्ल्स का अप्रैल के महीने में क्या होता है सर, स्कूल और कॉलेज मॉर्निंग शिफ्ट हो जाता है और आप उसमें भी बारह बजे दोपहर में दौड़वा रहे हैं, फिर भी कोई नहीं बोल रहा है कुछ। ये इसका मतलब ये थोड़ी है कि सब यहाँ पे अंगूठा छाप हैं। ये लोग बीए, एमए, पीएचडी कर करके इतना रात दिन मेहनत कर करके यूपीएससी लेवल का, बीपीएससी लेवल का क्वेश्चन पूछा जाता है, उस तरह का मेहनत करके ये लोग लगे हुए हैं और इनके प्रतिभा के साथ ये छेड़खानी करना ये बहुत ही गलत है, बहुत ही गलत है। मैं मोनू रंजन जब तक गद्दे के साथ और ये तमाम बिहार वासियों के साथ, बिहार के होनहार स्टूडेंट के साथ तब तक इंसाफ नहीं हो जाता तब तक मैं चुप नहीं बैठूंगा और इससे भी बड़ा मैं कॉन्फ्रेंस करूंगा। आपके चैनल को मेरा स्वागत है। आप इसको तमाम भाइयों एवं बहनों जितने भी हैं, आप इस वीडियो को इतना शेयर करें कि ताकि पीएमओ तक पहुंच जाए, ताकि सीएमओ तक चले जाए, सब जगह इनको फैलाने का काम कीजिए और अपनी आवाज़ को उठाइए। पाप सहना जितना बड़ा पाप है सर, उतना बड़ा पाप करना नहीं है। यदि आप चुप हैं तो पाप सह रहे हैं, सबसे बड़ा पाप है। इसलिए आवाज़ उठाइए, अपनी मांगों को रखिए, अपनी मांगों को रखिए। और मैं किसी पार्टी पॉलिटिक्स से नहीं हूँ सर, मैं पिछले सात वर्षों से निःशुल्क प्रशिक्षण दे रहा हूँ और देते रहूँगा। मुझे इससे ऊर्जा मिलती है कि मेरे ट्रेनिंग से, मेरे स्किल से, मेरे सिखाए हुए बच्चों का किसी का भविष्य बन जाए, तो मैं इस चीज़ को ज़रूर बनाऊंगा और निरंतर करूँ काम करूंगा। और तमाम आप लोगों के मीडिया भाइयों से भी अनुरोध है कि तमाम इस चीज़ को आगे पहुंचाएं और जो अभ्यर्थी हैं, बिहार दरोगा के अभ्यर्थी हैं, उसको इंसाफ दिलाएं सर। इंसाफ छोटा सा चीज़ है, गद्दे को ऊपर कर देना है। यदि गद्दे को फिक्स ही करना है तो चारों साइड से आप नेल्स लगा करके उसको उसमें फीता लगा करके आप उसको बांध सकते हैं। अब देखिए ये फीता का है, इसको यदि फीता यहाँ पे फिक्स कर देंगे, नेल्स यहाँ लगा देंगे तो इसको तो बांध सकते हैं ना हम, आराम से बांध सकते हैं, इसका कहीं कोई दिक्कत नहीं है। गद्दा भी सफल नहीं करेगा सर, बच्चे भी भयभीत नहीं होंगे, बच्चे को आप हेल्दी मूड में आप लेकर के जाएंगे ना, बच्चे बच्चे के भविष्य के साथ खेलिए नहीं सर। इसीलिए आदरणीय सुमित कुमार सर से हमारा अनुरोध है कि आप इस चीज़ को समझें सर, आपके भी बच्चे हैं सर, तमाम आपके बिहार के जितने भी होनहार बच्चे हैं आपके ही हैं। बिहार दरोगा मेरे डिपार्टमेंट को ज्वाइन नहीं करेगा फिजिकल एजुकेशन को, वो बिहार दरोगा के ही डिपार्टमेंट को ज्वाइन करेगा। और सबसे दुर्भाग्यपूर्ण है कि डिपार्टमेंट ही साथ नहीं दे रहा, इससे दुर्भाग्य क्या होगा? मतलब बिहार दरोगा का एग्जाम पास करेगा जो बच्चा तो बिहार दरोगा ही बनेगा। अब बिहार दरोगा के बच्चे को डिपार्टमेंट से यदि सहायता नहीं मिले तो इससे बड़ा दुर्भाग्य क्या हो सकता है? इससे तो नहीं, हम लोग एथलेटिक एसोसिएशन में हैं, एथलेटिक एसोसिएशन वाले रहते तो इससे तो हम लोग सपोर्ट कर रहे हैं बच्चों को, लेकिन आपके ही अंग हैं आदरणीय सुमित कुमार सर, आपके ही अंग हैं, आपके ही ये अंग बनेंगे, इसीलिए इसके उज्जवल भविष्य के लिए गद्दा को सर ऊपर कर दें। विनम्र अनुरोध है, हम और हमारे जैसे सभी ट्रेनर भाइयों का आपसे अनुरोध है कि आप प्लीज़ आप गद्दे को सर सरफेस पे ले आएँ, गद्दे से भयभीत नहीं कराएं। प्रैक्टिस तो यहाँ भी करेंगे, प्रैक्टिस आप नहीं मानेंगे तो छोटे गद्दे में भी करेंगे, इसके लिए कोई दिक्कत नहीं। लेकिन बात मेरे कोचिंग का नहीं है, बात है पूरे बिहार का। अब लास्ट टाइम में कल बेचारे का है, आज आप गद्दा को नीचे कर दिए, कहाँ से करेगा? तो इसीलिए इस चीज़ को आप सुधार लें सर। और जिस तरह चलते आया है, जो ऑर्थोडॉक्स बना हुआ है, परंपरा बना हुआ है, उसी को ध्यान में रखें सर, और चेंजिंग इतना बड़ा नहीं कर दें ताकि भविष्य किसी का बर्बाद हो जाए। जय हिंद।
तो ये जो अभी समस्या बता रहे थे, ज़्यादा बड़ी समस्या नहीं है, काफ़ी छोटी समस्या है ये कि गद्दा जो है वो आधा जो है यहाँ तक मिट्टी में गाड़ दिया गया है। इससे क्या है कि जो बच्चे इस पर कूदेंगे हाई जंप के लिए, वो गद्दा ज़्यादा फैलेगा नहीं, ऐसे में उन्हें चोट लगने की संभावना है। जब अभ्यर्थी पहले ही डरा रहेगा तो वो अच्छे से अपना फिजिकल टेस्ट नहीं दे पाएगा। ऐसे में ज़रूरी है कि अभ्यर्थी अगर मांग कर रहे हैं इस चीज़ को लेकर कि गद्दा सही किया जाए, जैसे पहले चला आ रहा है, जैसे फर्श पर रखा जाता है वैसे ही रखा जाए, तो उसको उसी तरह से करना चाहिए। इस मुद्दे पर हम कुछ अभ्यर्थियों से भी बात करना चाहेंगे जो इस फिजिकल टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं, कल से जो एग्ज़ाम देंगे। क्या जो अभी कल फिजिकल टेस्ट दे रही है आपका किस तारीख को है?
मेरा नौ तारीख को फिजिकल है।
नौ तारीख को है। ये गद्दा की जो समस्या उत्पन्न हुई, डर लग रहा है क्या?
बिल्कुल डर लग रहा है क्योंकि हम लोग हमेशा से इसी पे प्रैक्टिस किए हैं। लगभग चार महीना से हम लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं और गद्दा को बिल्कुल एक इंच पे कराया गया है, एक इंच उसको गाड़ दिया गया है। इससे है क्या कि एक फीट गाड़ दिया गया है और एक फीट बचा हुआ है और एक फीट पे हम लोग कभी प्रैक्टिस किए नहीं है। प्रैक्टिस किए हैं दो फीट पे। एक फीट होगा तो पैर हाथ झड़ेगा, मुँह दांत झड़ेगा, क्योंकि हम लोग का प्रैक्टिस है नहीं। हम लोग कोई बेली करता है, कोई सीजर करता है, कोई टाइगर करता है, हर तरह का स्टूडेंट है।
हम्म हम्म
एक जैसा स्टूडेंट नहीं है कि सिर्फ सीजर करता है। और उसमें गद्दा अगर काफ़ी नीचे रहेगा तो काफ़ी समस्याएं आएंगी। और गर्ल्स लोग के साथ तो खासकर बहुत ज़्यादा समस्या है, क्योंकि उनका पैर ज़्यादा जो है सीजर में ही उठता है।
हम्म।
जिनको जैसा बेटर लगता है वैसा करते हैं। और ये सरासर नियम के कानून के एकदम खिलाफ है।
आप लोग मतलब तैयारी उसी हिसाब से कर रही थी जैसे पहले से होता आ रहा था, है ना?
हाँ बिल्कुल, पिछला सत्रह सौ सत्रह भी।
हमारा डिमांड यही है कि अगर गाइडलाइंस आपने गाइडलाइंस में यही सब दिया है तो उसी को फॉलो करना चाहिए, नहीं तो आपको पहले बताना चाहिए।
हम्म।
अब एट रेंडमली हमें दो दिन पहले पता चलता है कि गद्दा एकदम नीचे ज़मीन में धंसा हुआ है, तो हम उसके लिए कैसे प्रिपेयर्ड हों? और हम जो हमारी प्रैक्टिस अगर हम उसके विपरीत तुरंत से करते हैं तो हमारा जो फ्रैक्चर होगा तो क्या उसका हर्जाना आयोग करेगी? नहीं करेगी।
डर डरी हुई हैं अभी,
डरी डरे हुए नहीं है सर, लेकिन इसके लिए हम प्रिपेयर्ड नहीं है, पूरी तरह से प्रिपेयर्ड नहीं
प्रिपेयर्ड नहीं है,
एग्जाम के पहले एक सिलेबस आता है, जैसे हमने पीटी क्लियर किया, मेंस क्लियर किया, उसके पहले एक सिलेबस आई थी, तो उस
है।
सिलेबस आ रहा है,
अकॉर्डिंग हम लोग प्रिपेयर थे। और अब ये अचानक से गद्दा नीचे, ये तो बात वही होगी ना कि कोई नहीं, आउट ऑफ सिलेबस नहीं, एग्ज़ाम होना था ऑब्जेक्टिव का, अब एग्ज़ाम हो रहा है सब्जेक्टिव का।
सिलेबस आउट ऑफ सिलेबस।
भैया कहाँ से प्रिपेयर होंगे, आप खुद बता दीजिए।
देखिए, किसी भी चीज़ का सर एक मापदंड होता है, उसी मापदंड के अकॉर्डिंग बिहार के जितने भी सभी स्टूडेंट हैं वो तैयारी किए हुए हैं। इसके पहले हालांकि छः मिनट में सोलह सौ मीटर का रनिंग था, तो उसी के अकॉर्डिंग स्टूडेंट तैयारी किए हुए थे। इस बार साढ़े छः मिनट में ये रनिंग किया गया है। अब कोई कहे कि अब इस रनिंग को हम साढ़े छः मिनट में न लेकर छः मिनट में लेंगे तो क्या ये पॉसिबल है? ये तो बिल्कुल नाइंसाफ़ी होगी। खुद वहीं उसी तरह का ये भी बात है कि इसके पहले जब भी हम लोग को गद्दा प्रोवाइड किया गया था, इसके पहले भी अभी जब तक जब से इसके पहले फिजिकल होता रहा है अभी तक, तो दो से ढाई फीट का गद्दा मिलता था। अब इसके बाद अब दो दिन पहले एक फ़ोटो वायरल हुआ जो कि गद्दा एक फीट से भी कम है, और वो सही भी है कि ये वहाँ एक फीट से कम ही गद्दा मिल रहा है, जिससे कि बहुत परेशानी का सामना करना पड़ेगा। जितने भी स्टूडेंट यहाँ बिहार में दरोगा बनने का जो सपना देखते हैं, उनमें से लगभग 50 परसेंट लोगों का केवल गद्दा कम होने के वजह से उनका सपना चकनाचूर हो जाएगा। रात दिन तैयारी करके, और जो हमारी बहनें हैं, चार दीवारी में रहने वाली लड़की आज दरोगा बनने के लिए यहाँ छः महीना से अपना पसीना बहा रही है, मतलब जो खून पसीना बहा रही है, उन लोगों के लिए तो एक बहुत बड़ा नाइंसाफ़ी है।
नींद नहीं आता है रात।
लड़का लोग तो लग जी हाँ, मेरा है, मेरा फर्स्ट कल बाईस तारीख को ही है मेरा।
आप आपका भी है कब है? कल ही है, कल ही है।
जी हाँ, फर्स्ट शिफ्ट में ही है मेरा। खास करके मैं तो और फ्रस्ट्रेशन में हूँ क्योंकि मैं तैयारी भी इसका नहीं कर पाया हूँ। मैं नरकटियागंज से आया हूँ, तो मैं सोचा कि अगर सच में अगर गद्दा हमको एक फीट मिलेगा तो उसके लिए हमको चल के गांधी मैदान में तैयारी करना पड़ेगा, क्योंकि मैंने यूट्यूब के भी माध्यम से देखा कि सभी लोग एक फीट के कम गद्दा पे तैयारी कर रहे हैं।
तो डर लग रहा है।
जी हाँ, डर स्वाभाविक सी बात है। हमारे जितने भी दोस्त हैं और यहाँ जितने भी लोग हैं, सब लोगों के मन में डर बना हुआ है, क्योंकि हम लोग ऑलरेडी छः महीना पहले से जो तैयारी किए हैं वो दो से ढाई फीट के गद्दा पे तैयारी किए हैं लोग, और अचानक से इतना छोटा गद्दा मिल जाना वाकई डर का बात स्वाभाविक है कि सबका डरना तय।
तो कहा जाता है कि जब परीक्षाएं देनी हो तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि आप मानसिक तौर पर तैयार रहें, लेकिन यहाँ पर जो बच्चे तैयारी कर रहे थे, जो अभ्यर्थी तैयारी कर रहे थे, उनके मानसिक संतुलन के साथ ही आयोग ने खेल दिया है। उसने गद्दे को गाड़ दिया है, उसके बाद इनके अंदर थोड़ा डर पैदा भी हुआ है, क्योंकि जैसा कि मोनू सर ने बताया कि गद्दा जब फैलेगा नहीं तो इंजरी होने की चांसेस ज़्यादा है। ऐसे में आयोग से भी एक विनती है इन अभ्यर्थियों का कि जिस तरह से पहले पारंपरिक रूप में जैसे ही फिजिकल का टेस्ट लिया जाता था वैसे ही आगे भी लिया जाए।
आज तक सिपाही से लेकर दरोगा तक में ऐसा कुछ भी चेंजिंग नहीं हुआ।
ये जो गद्दा जो ज़मीन में गाड़ा गया है इसे बाहर निकाला जाए और जैसे पहले फर्श पर रखकर उसे लेते थे वैसे लिया जाए। और साथ ही अगर गद्दे के खिसकने का डर है तो मोनू सर ने बता दिया कि उसका सॉल्यूशन क्या है, आप उसे बाहर से सर्किल से बांध भी सकते हैं। तो आयोग को इस पर सोचना चाहिए, ज़्यादा बड़ी समस्या नहीं है और ज़्यादा बड़ी इनकी मांग भी नहीं है। आप देख रहे हैं Live Bihar, तमाम अपडेट हम आप तक लगातार पहुंचा रहे हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar यूट्यूब पर Subscribe और Facebook पर लाइक जरूर करें।